माउंट आबू हमारे देश में विभिन राज्ये हैं इन राज्यों में घूमने के अंगिनेत स्थान है रंग बिरंगे राजिस्थान का एक मात्र परवती प्रदेश माउंट आबू एक अद्भुत पर्याटन स्थल है आओ देखकर जाने माउंट आबू के बारे में माउंट आबू राजस्थान का एक मात्र पर्वती पर्याटन स्थल है इस पर्वती स्थल पर वे सभी विशेश ताइम मौजूद हैं जो प्रकृती प्रेमियों को अपनी ओर आकर्शित करती है जील का किनारा, उंचे घने विरिक्ष, उंचे नीचे तीडे मेडे रास्ते डूबते सूरज का मनोरम द्रिश्य, सहज ही, प्रकृती प्रेमियों को अपनी ओर आकर्शित करते हैं बाउं टाबू, सीरोही जीले में गुजरात की सीमा से सटी अरावली परवश श्रिंखला के दक्षिर पश्चिम में स्थित है वैसे तो वर्ष भर यहां सैलानी आते रहते हैं पर गर्मियों में तो यहां सैलानियों का सैला अबुमर पड़ता है यहां नक्की जील के पास शाम के समय गूमना वा बोटिंग करना परियटकों को विशेश रूप से प्रभावित करता है नक्की जील राजस्थान की एक ऐसी जील है जो सर्दियों में अक्सर जम जाती है जील के किनारे स्थित यहां के मुख्य बाजारों में शाम को एक मेला सा लगता है यहां बिखने वाली अधिक तर वस्तूओं पर राजस्थानी वा गुजुराती चाप नजर आती है कहा जाता है कि देवताओं ने अपने नाखूनों से इस जील को खोदा था इसलिए इसका नाम नक्की जील पड़ा नक्की जील से तीन किलो मीटर की दूरी परिस्थित दिलवाडा मंदिर पांच जैन मंदिरों का समू है यह मंदिर संग मरमर पर शांदार कारीगिरी का अध्भुत नमूना है इन मंदिरों का निर्मान गयारवी से तेरवी सदी के बीच हुआ था प्रमुक मंदिर में बावन छोटे मंदिरों वाला गलियारा है जिन में जैन तीर ठंकरों की प्रतिमाई है कहा जाता है कि पंदरा सो कारीगरों ने चोदै वर्षों तक काम किया था तब इन खुबसूरत मंदिरों का निर्मान हुआ था दिलवाणा मंदिर से पांच किलोमेटर आगे बढ़ने परिस्तित है अचल गल का खिला यह परमार राजाओं द्वारा बनवाया गया था बाद में राणा कुम्भा ने इसका खुनर निर्मान करवाया यहां अचलेश्वर महादेव के नाम से भगवान शिव का मंदिर है मंदिर के पीछे मंदाकिनी कुंड है यहां सोलमी शताबदी में बने कलात्मक जैन मंदिर भी है मांटावू पर एक संसेट पॉइंट है जहां अस्तगामी सूरी के अप्रतिम सौंदर्य वा बदलते रंगों की अभूत पूर्व छटा को देखते हुए दर्शक आत्म लीन हो जाते है मांटावू में मेंडक के आतार की एक चटान भी है जिसे टोड रॉक के नाम से जाना जाता है यहां नन रॉक नाम की एक और चटान है जिसे देख कर लगता है जैसे कोई स्त्री घूंगट निकाल कर बैठी है मांटावू से पंदरा किलो मीडर की दूरी पर अरावली परवत माला की सबसे उची चोटी गुरू शिकर स्थित है यहां पहुँच कर ऐसा लगता है मानो हम बादनों के बीच पहुँच गए है यहां से नीचे देखने पर बड़ा ही अध्भुत दिश्य दिखाई देता है अपने अंदर विभिन मनमोहा की स्थलों वा आकर्षणों को समेटे माउंट आबू एक ऐसा परियाटक स्थल है जो यहां आने वाले परियाटकों को आत्म विभूर कर देता है